hello friends, मेरा नाम है शुभम एंड गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ battery optimisation के बारे में, samsung और iphone में किस तरीके से ये काम करता है एंड किस तरीके से आप इसे इनेबल कर सकते हो। जैसा कि आप लोगों को पता है कि iphone में आप लोगों को battery वाले ऑप्शन में यहाँ पर battery हेल्थ एंड चार्जिंग पे ऑप्शन मिल जाता है कि आप जो है ऑप्टिमाइज को ऑन कर सकते हो। यहाँ पर इसमें क्या होता है कि आपकी जो battery है वो एट्टी परसेंट तक चार्ज होती है, उसके बाद हंड्रेड तक जाने में वो टाइम लेता है, मतलब स्लो करता है आपकी यूसेज के अकॉर्डिंग कि आप फ़ोन को कितना यूज़ कर रहे हो, किस टाइम पे अपने चार्जिंग पे लगाया है, उस हिसाब से उसको ऑप्टिमाइज़ कर देता है एंड उसको हंड्रेड परसेंट तक ले आने में टाइम लेता है। बट अभी यहाँ पर नए जो iphone 15 सीरीज़ आई है उसके अंदर क्या है कि इसे मेरे पे iphone 15 है, यहाँ पर क्या है कि अगर आप इस ऑप्शन को चेक करते हो तो यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन मिलता है एडिशनल, जहाँ पर आप लोग इसको सेटिंग को चेंज कर सकते हो। जो ऑप्टिमाइज की सेटिंग है इसको चेंज कर सकते हो यहाँ पे क्लिक करके। यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलते हैं। ऑप्टिमाइज चार्जिंग battery में, जो कि आपका बाय डिफॉल्ट सेम है एट्टी परसेंट वाला ही, जिसमें आपका फ़ोन एट्टी के बाद स्लो चार्जिंग करता है हंड्रेड तक जाने में, ताकि आपकी battery प्रोटेक्ट रहे। इसके बाद आपको सेकंड ऑप्शन यहाँ मिलता है एट्टी परसेंट लिमिट का। यहाँ पर क्या है कि आपकी फ़ोन की battery सिर्फ एट्टी परसेंट तक ही चार्ज होगी, उसके बाद वो चार्ज नहीं होगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको नन का ऑप्शन मिलता है, इसमें आपकी battery जो है हंड्रेड परसेंट तक चार्ज होगी, कोई भी यहाँ पे लिमिट नहीं रहेगी, एट्टी परसेंट या एट्टी परसेंट ज़्यादा स्लो वाली कोई लिमिट नहीं रहेगी। तो यहाँ पर ये एक डिफरेंस है iphone पुराने मॉडल्स में एंड फिफ्टीन वाले मॉडल्स में, यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिल सकता है। तो इस तरीके से ये काम करता है। एंड ये जो ऑप्शन है, ये जो तीन ऑप्शन मैंने आपको दिखाए नए वाले, ये ऑप्शन आप लोग samsung के फ़ोन में भी यूज़ कर सकते हो। किस तरीके से करना है उसके बारे में बात करते हैं। samsung का फ़ोन है तो आप लोगों को यहाँ पे एक एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट है। बाय डिफॉल्ट इसके अंदर ये ऑप्शन नहीं मिलता, लेकिन आपको एक्टिविटी लॉन्चर एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, प्ले स्टोर में मिल जाता है, वहाँ पे जाके इसे डाउनलोड कर लेना। ओपन करोगे, ओपन करने के बाद सर्च करना है battery प्रोटेक्शन, तो battery प्रोटेक्शन लिख लेते हैं यहाँ पर। जैसे ही मैं यहाँ पे लिखता हूँ तो यहाँ पे देखो ऑप्शन आ चुका है। आप लोगों को यहाँ पे इसे ओपन करना है। पहले मैं इसका शॉर्टकट बना लेता हूँ, तो यहाँ पर क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक करेंगे एंड इसको ऐड कर लेंगे अपनी होम स्क्रीन के ऊपर, ताकि आप लोगों को बार बार इसे बार बार एप्लीकेशन में आने की जरूरत ना पड़े। डायरेक्ट आप होम स्क्रीन से ही ओपन कर लो। ये ऑप्शन मिल जाएगा आपको, यहाँ पे शॉर्टकट मिल गया, ओपन करा, इसको यहाँ पे टर्न ऑन कर देंगे। तो इसे हम यहाँ पे ऑन कर लेते हैं और ऑप्शन को। ऑप्शन को ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से तीन ऑप्शन मिलते हैं, वही सेम जो iphone में मिलते हैं, बट नाम यहाँ पे चेंज है कि मैक्सिमम प्रोटेक्शन में सिर्फ 80% तक चार्ज होता है, 80 के बाद रुक जाता है। बेसिक में आपका जो स्लो डाउन है उसको स्लो डाउन कर देता है, 95% तक यहाँ पे चार्जिंग करता है, उसके बाद वो स्लो कर देता है। अडेप्टिव में वही आपका 80 से 100 तक जाने में वो टाइम लेगा आपके यूसेज के अकॉर्डिंग। तो ये सेटिंग जो है आपकी iphone और samsung में दोनों में सेम मिलती है एंड आप इसे यूज़ कर सकते हो। अगर आप एक samsung यूज़र हो या फिर आप एक iphone यूज़र हो तो आप लोगों को दोनों की सेटिंग मिल जाती है। तो इस तरीके से सेटिंग को इनेबल करना है। iphone में बाय डिफॉल्ट मिल जाता है एंड samsung में आप लोगों को इसे एप्लीकेशन के थ्रू टर्न ऑन करना पड़ता है। सेटिंग काफ़ी अच्छी है, आप इसे यूज़ कर सकते हो। उम्मीद है गाइस आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलता है guys. Thank you, thank you watching my video.